अपनी ज़िंदगी में कभी भी किसी भी दिन को मत कोसना, क्योंकि अच्छे दिन खुशियाँ लाते हैं और बुरे दिन अनुभव, और ये दोनों चीज़ें हमारी ज़िंदगी में बहुत ज़रूरी हैं। Good afternoon everyone, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, आज की ब्लॉगिंग की स्टार्टिंग मैं कर रही हूँ दिन के दो बजे से। दोस्तों आज है संडे, तो आज बच्चे भी घर पे ही हैं और मेरे हस्बैंड भी और सास सभी मतलब घर पे ही हैं, है ना। तो हमने सोचा कि आज थोड़ा उधर घूमने चलें, तो वहाँ पर एक मंदिर है, मैं आज आपको वो भी दिखाऊंगी, तो दिखाती हूँ मैं वहाँ पे आपको।
अब हम आपको मंदिर दिखाएंगे जल्दी से, है ना।
यस, बड़ा भी हम फील्ड गए थे दोस्तों, फील्ड में बहुत सारे लोग थे।
ये है राजा रोड और आपको दिखाते हैं मंदिर।
ये है मंदिर का रूट और मंदिर आ ही गया लगभग। ये देखिए, ये अभी हम रोड पे ही हैं, मैं आपको रोड से दिखा रही हूँ अभी। ये देखिए, है ना अच्छा, देखने में ही बहुत सुंदर लग रहा है इधर से ही मंदिर की एंट्री।
बजाना ये बजाना।
ये अरिहंत के पापा <laughs> अरिहंत, अब अरिहंत मिताक्ष भी बोल रहा है कि मुझे मुझे बजानी है। यस,
पापा पापा।
ये आप वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। हम मंदिर में प्रवेश कर रहे हैं अब। यहाँ पे नंदी महाराज जी और ये है शिव शंकर भगवान जी। जय हो प्रभु जी, जय भोलेनाथ। और ये देखो ऊपर साईं भगवान जी भी हैं यहाँ पे।
ये नरसिंह भगवान जी हैं और ये माँ दुर्गा और ये गुरु जी हैं।
त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनात् मृत्योर्मुक्षीयमामृतात्।
दोस्तों ये था राजा रोड का मंदिर और यहाँ हमने दर्शन कर लिए हैं। अब हम जा रहे हैं घर की ओर और, अभी मैं आपको यहाँ पे से शत्रुघ्न सिन्हा का स्कूल भी दिखाती हूँ जो उन्होंने यहाँ पे बनाया था, है ना। इसी के बगल में है ये, मंदिर के बगल में ही दिखाती हूँ मैं भी आपको। शत्रुघ्न सिन्हा जी का स्कूल, और ये बहुत बड़ा स्कूल है। यहाँ पे हॉस्टल भी है और सारी फैसिलिटीज़ अवेलेबल है।
वो देखो जहाँ पर हम गए थे, वो देखो जहाँ पर हम गए थे, देखो।
ये राजा रोड वाली रोड साइड है, मतलब भावाला वाली रोड पर dehradun में, the Indian public school. मैं बाइक चलाना सीख रही हूँ और मतलब सीख गई थी लॉकडाउन में, लेकिन फिर एक साल से मैंने नहीं चलाई थी और फिर आज स्टार्ट कर रही हूँ। तो कैसे चला रही हूँ थोड़ा देखिए, पर डर भी लग रही है, पर डर के आगे जीत है, है ना। चलो दगड़ियों कन चलाणु छो मैं बाइक, अभी थोड़ा सीखणु च।
मतलब अभी सीख रही हूँ मैं, और अगर आपको अच्छा लग रहा है मैं बाइक सीख रही हूँ तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और उसके लिए मैं आपको बहुत बहुत धन्यवाद बोलना चाहूँगी कि अभी तक आप लोगों ने मुझे ढेर सारा प्यार दिया। एक वीडियो में पूरे वन पॉइंट टू के कंप्लीट हो चुके हैं, मेरे लिए बहुत खुशी की बात है। और अब ये तो स्प्लेंडर गाड़ी है और इस पे ही मैं सीख रही हूँ अभी, क्योंकि छोटी गाड़ी है, अभी भारी गाड़ी चलाना थोड़ा मुश्किल है मेरे लिए। लेकिन आने वाले वीडियो में मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगी। आ, बुलेट पे बुलेट पे बैठूंगी मैं और वो चलाऊंगी मैं बुलेट। तो फिर आप देखना उस वीडियो को और मेरे वीडियो के साथ बने रहे यूं ही। तो बहुत बहुत धन्यवाद आपकी मेरी वीडियो को देखने के लिए, और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। मुझे कैसी चलाई मैंने बाइक कमेंट में ज़रूर बताना। और अब हम घर के लिए चलने के लिए रेडी हो गए हैं अब, क्योंकि शाम भी होने वाली है, मतलब अंधेरा होने वाला है कुछ टाइम बाद। और मंदिर में भी हम घूम गए थे, थोड़ा फील्ड में आए थे, तो हमने सोचा क्यों ना यहाँ पे भी थोड़ा बाइक चला लूँ मैं। तो thank you बोलना चाहूँगी अपने हस्बैंड को जो मुझे बाइक सिखा रहे हैं। ओह <laughs> ये।